मैं doctor Fahima professor Marwari college, Urdu department, Ranchi university, Ranchi. हमारी प्यारी बच्चियों अदाब आज मैं आप लोगों को Mirza mazhar jane jana के मुताल्लिक़ कुछ सवाल जवाब बताऊंगी, जिसे आप गौर से सुन लें। तो इसका पहला सवाल है कि Mirza mazhar jane jana तो नाम किसने रखा? तो जवाब सुनिए। उस ज़माने में आईन सल्तनत था कि उमरा की औलाद का नाम बादशाही रखा करता था। चुनांचा हस्ब रवायत आलमगीर ने कहा कि बेटा बाप की जान होता है, बाप मिर्ज़ा जान है, इसलिए उसका नाम हमने जाने जाना रख दिया। दूसरा सवाल है, मज़हर जाने जाना बेढंगी बात को पसंद ना करते थे, इस बयान की दलील में कोई मिसाल पेश कीजिए। तो जवाब है इसका, जिस चारपाई में कान हो उस पर बैठा ना जाता था, घबराकर उठ खड़े होते थे। चुनांचा दिल्ली दरवाजे के पास एक दिन हवादार में सवार जा रहे थे। राह में एक बनिए की चारपाई की कान पर नजर जा पड़ी, वहीं ठहर गए और जब तक इनकी कान ना निकलवाई निकलवा ली आगे ना बढ़े। इस वाक़े से जाहिर होता है कि Mirza mazhar jane jana कोई बेढंगी बात पसंद ना करते थे। आइए दूसरे सवाल पर, मिर्ज़ा Mirza mazhar jane jana पर चंद जुमले लिखिए और इनके इंतकाल का वाक़या अपने अल्फाज में लिखें। तो जवाब सुनिए। Mirza mazhar jane jana बहुत ही वज़ादार इंसान थे, वो कोई बेढंगी बात पसंद ना करते थे। टेढ़ी टोपी पहन लेने से उनके स, उनके सर में दर्द हो जाता था। जब दुनिया ने दिल्ली को छोड़ा तो भी आपने बुज़ुर्गों के आस्थाने को ना छोड़ा। सातवीं मुहर्रम की रात के वक्त एक शख्स मिठाई लेकर आया और उसने मुरीद बनकर आवाज़ दी और उन्हें बाहर आने को कहा। वो बाहर निकले तो एक कराबीन मारी की गोली सीने के पार हो गई और भाग गया। का, कारी जख्म आया, तीन दिन तक जिंदा रहे और अपने कातिल को सज़ा ना देने की वसीयत करते हुए इस दुनिया से रुखसत हो गए। सोचिए कितनी बड़ी हस्ती थी, हैं, कितनी अजीम हस्ती कि मेरे कातिल को सज़ा मत दो, अब तो हम अपने माबूद हकीकी से मिलने जा ही रहे हैं। समझ गए।
अब आइए एक सवाल है बहुत बड़ा, जिसे आप गौर से सुने और इसे आप लिख भी लेंगे सुन करके। सवाल है, मोहम्मद हुसैन आज़ाद के हालात ज़िंदगी और उनके कारनामों का जायज़ा लीजिए। तो जवाब सुनिए, मोहम्मद हुसैन आज़ाद तखल्लुस दिल्ली के रहने वाले थे। उनके वालिद मौलवी मोहम्मद बाकर उर्दू के एक अहम अखबार के एडिटर थे। इस अखबार का नाम दिल्ली उर्दू अखबार था, जिसमें अट्ठारह सौ सत्तावन ईस्वी की जंग आज़ादी की हिमायत की गई थी। लिहाजा जब अंग्रेज़ों ने दिल्ली दोबारा फ़तह की तो उन्होंने मौलवी बाकर को मौत के घाट उतार दिया और मोहम्मद हुसैन ने दिल्ली छोड़कर कई साल तक भागे हुए मुजरिम की तरह बकिया ज़िंदगी बसर की। बरसों की परेशानी के बाद बाला आखिर मोहम्मद हुसैन आज़ाद लाहौर पहुंचकर महकमा तालीम में मुलाजिम हो गए। वो इल्मी व तालीमी मैदान में बहुत सरगर्म रहे और बहुत सी निसाबी किताबें तैयार की। इसी मुलाजमत के दौरान उन्होंने नए तर्ज के मुशायरों की बुनियाद रखी। इन मुशायरों में तरही गज़लों के बजाय मौजू देकर नज़में लिखवाई जाती थीं। इसी तरह अंग्रेज़ी तर्ज की किताबें भी तैयार की गईं। इनमें आज़ाद की नैरंग ख्याल ख़ुसूसन गालिब ज़िक्र है। मोहम्मद हुसैन आज़ाद की तसानीफ़ में सबसे ज़्यादा शोहरत आब हयात को मिली। उसलूब की दिलकशी के बायस आब हयात उर्दू की सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताबों में शामिल है। इल्म ज़ुबान पर सुखंदा फ़ारस भी इनकी एक अहम तसनीफ़ है। आज़ाद किरदारों और वाक़यात का इस तरह बयान करते हैं कि वो चलती फिरती तस्वीरें बन जाते हैं। इनकी तहरीर मुनासिब अल्फाज और इस्तिआरों की दिलकशी के बाद बहुत जल्द याद हो जाने की सिफत रखती है। ठीक है, तब आज मैंने आप लोगों को इसका सवाल जवाब बताया है। इंशाअल्लाह बात समझ में आ गई हो। फिर अगले क्लास में बातें होंगी। ठीक है, अपना ख्याल रखें। चलिए, अल्लाह हाफिज़।